Relationship compatibility की ये सीरीज चल रही है, याद है ना आपको? और आज हम बात करने वाले हैं नंबर सेवन की। तो यदि आप नंबर सेवन के हैं तो इस वीडियो को ज़रूर देखें, और यदि आप नंबर सेवन के नहीं हैं तो क्या आप ये जानना नहीं चाहते कि आपकी compatibility नंबर सेवन के साथ है या नहीं? Hi, this is Priyanka Kuumar and welcome once again to my channel. यदि आपको ये मेरा वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक कीजिए। हमेशा की तरह मैं वही कहूँगी कि यदि आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो आप इसे अपने फ्रेंड्स और फैमिली के बीच में शेयर कीजिए। यदि अभी तक आपने मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कीजिए। numerology के बारे में मैं बहुत सारी बातें करती रहती हूँ, चाहे वो रिलेशनशिप के बारे में हो, करियर के बारे में हो, हेल्थ के बारे में हो, आपके स्ट्रेंथ और वीकनेसेस के बारे में हो, आपकी पर्सनालिटी ट्रेट्स के बारे में हो, आपके नाम के बारे में हो या फिर आपके सिग्नेचर के बारे में हो। तो ऐसे बहुत सारे नॉलेज लेने के लिए आप मेरे इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और पास में वो जो बेल आइकॉन है उसे दबाना मत भूलिए, ताकि मैं जब भी वीडियो डालूं तो आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाए। तो आइए मैं स्टार्ट करती हूँ नंबर सेवन से। नंबर सेवन के वो लोग होते हैं जो बॉर्न होते हैं किसी भी मंथ में सेवेंथ, सिक्सटींथ या ट्वेंटी फिफ्थ को। उनका ruling planet होता है neptune. यदि मैं एस्ट्रोलॉजिकली बताऊं तो उनका ruling planet होता है केतु, जो कि उन्हें गवर्न करता है। नंबर सेवन के लोग बहुत इंटेलिजेंट होते हैं। नंबर सेवन के लोगों में एक अलग अपनी इंडिविजुअलिटी होती है, उनकी अपनी एक पहचान होती है, बहुत ही ओरिजिनल होते हैं, बहुत ही नॉलेजेबल होते हैं, बहुत ही टैलेंटेड होते हैं। लेकिन वो कभी भी अपना टैलेंट शो ऑफ नहीं करते, बहुत ही सटल नेचर होता है उनका। नंबर सेवन के लोगों में इंट्यूशन पावर बहुत ज़्यादा हाई होती है। कोई भी चीज़ के बारे में वो जल्दी भांप लेते हैं, उन्हें वाइब्स बहुत अच्छी आती है, वो कहते हैं ना सिक्स्थ सेंस, उनकी सिक्स्थ सेंस बहुत अच्छी होती है। इसीलिए कहीं ना कहीं किसी ना किसी एज में उनको ऑकल्ट साइंस की तरफ अट्रैक्शन ज़रूर हो जाता है, चाहे वो numerology हो, Astrology हो या फिर टैरो रीडिंग ही क्यों नहीं हो, उनका कहीं ना कहीं वो इंटरेस्ट उस साइड में भी चला जाता है। उन्हें घूमना फिरना बहुत पसंद है, ट्रैवलिंग उन्हें बहुत अच्छा लगता है और स्पेशली यदि वो फार ऑफ कंट्रीज़ में हो तो उनका वो बहुत ही पसंदीदा होता है। कहीं ना कहीं नंबर सेवन के लोगों का फॉरेन कंट्रीज़ के साथ कुछ ना कुछ एक अट्रैक्शन ज़रूर होता है, चाहे वो पढ़ाई करने बाहर जाएं, चाहे वो अपने एम्प्लॉयमेंट के लिए जाएं, चाहे उनका एक्सपोर्ट इंपोर्ट का कुछ ऐसा बिजनेस हो जहां उन्हें बाहर की कंट्रीज से आना जाना लगा रहे। यदि ये सब भी कुछ नहीं होता तो कहीं ना कहीं या फिर उनके बहुत ही क्लोज रिलेटिव या क्लोज फ्रेंड रहते हैं जिनसे उनका बहुत ही गहरा रिश्ता होता है, तो ऐसे कहीं ना कहीं वो कनेक्शन ज़रूर बना रहता है। नंबर सेवन के लोगों को पढ़ना बहुत अच्छा लगता है, रीडिंग उन्हें बहुत पसंद आती है और स्पेशली यदि डिटेक्टिव स्टोरीज हो तो उन्हें बहुत अच्छा लगता है। वो बहुत आर्टिस्टिक भी होते हैं, बहुत क्रिएटिव होते हैं, उन्हें लिखना बहुत अच्छा लगता है। कोई भी मीडिया फील्ड का यदि काम हो, क्रिएटिव काम हो, वो बहुत अच्छा कर सकते हैं। पोइट्री लिखना हो या गाने लिखना हो या ड्रामा करना हो, ऐसी चीज़ें उन्हें बहुत अच्छी लगती हैं। नंबर सेवन के लोग बहुत ज़्यादा स्पिरिचुअल भी होते हैं। ये ज़रूरी नहीं है कि ट्रेडिशनल पाथ पे ही उनकी स्पिरिचुअलिटी जाए, उनकी एक अपनी अलग सोच हो सकती है, उनका एक अलग आइडिया हो सकता है स्पिरिचुअलिटी का। तो नंबर सेवन के लोग में ये हमेशा से देखा जाता है कि वो थोड़े से मूडी होते हैं, उनका मूड स्विंग बहुत ज़्यादा होता है। यदि उन्हें कोई चीज़ बहुत अच्छी लगी तो वो बहुत खुश भी हो जाते हैं, लेकिन थोड़ी सी बात पे भी वो नाराज़ ग्रम्पी हो जाते हैं, अपने आप को आइसोलेटेड कर लेते हैं। नंबर सेवन के लोग बहुत ही ईजिली अपने फ्रेंड्स नहीं बनाते, बहुत ही चूजी होते हैं वो अपने फ्रेंड्स के मामले में, वो बहुत ही सोच समझ के अपने फ्रेंड्स बनाते हैं। ऐसा नहीं कि जिससे भी बात कर लिया उसे अपना फ्रेंड बना लिया। उनकी एक अपनी एक अलग आइडियोलॉजी होती है कि उनका फ्रेंड किस तरह का होना चाहिए, उनके स्टैंडर्ड का है या नहीं। तो उनका जो ये नेचर है कभी-कभी उन्हें बाकी लोगों से डिफरेंट बना देता है। बाकी दूसरे नंबर्स के लोग ये सोचते हैं कि वो बहुत ही एक्सेंट्रिक है, अपने बारे में सोचता है या सेल्फिश है, जबकि ऐसा नहीं होता है। नंबर सेवन के लोग बहुत ज़्यादा इमोशनल होते हैं, बहुत ही ज़्यादा सेंटिमेंटल होते हैं, लेकिन वो अपनी फीलिंग्स बहुत ओपनली नहीं बताते। नंबर सेवन के लोग बहुत ही ज़्यादा फिलोसॉफिकल भी होते हैं, वो नॉन मटेरियलिस्टिक होते हैं। ऐसा नहीं कि बहुत ज़्यादा मटेरियल चीज़ों के साथ वो जुड़े हुए हों, लेकिन हाँ, उन्हें एक बहुत अच्छी लाइफस्टाइल जीना बहुत पसंद आता है। नंबर सेवन के लोग बहुत ज़्यादा हार्ड वर्किंग नहीं होते, उन्हें ईजी लाइफ पसंद होती है। तो बहुत सारी ऐसे क्वालिटीज़ हैं नंबर सेवन के साथ, और आई होप कि आप यदि नंबर सेवन के हैं या आपके कोई फ्रेंड नंबर सेवन के हैं, आपकी फैमिली में कोई नंबर सेवन का है, तो आप कहीं ना कहीं इन सारी क्वालिटीज़ को उनमें ज़रूर पाएंगे। नंबर सेवन की बात करती हूँ अब मैं relationship compatibility के हिसाब से किस नंबर के साथ ज़्यादा अच्छी बनेगी। जैसा कि मैंने आपको कहा कि थोड़े मूडी होते हैं, मूड स्विंग्स उनका बहुत होता है, तो इस वजह से थोड़ी compatibility अच्छी होनी चाहिए। तो जो अपनी फैमिली का नंबर होता है, मैंने हमेशा से आपको बताया हुआ है कि वन टू फोर सेवन एक फैमिली होती है, तो उनके साथ इनकी compatibility बहुत अच्छी होती है। यदि वन के साथ मैं आपको बताऊं तो वन और सेवन की compatibility अच्छी होती है, क्योंकि वन एक एम्बिशियस नंबर है, वो क्लियर रहता है, उसे ये पता होता है कि लाइफ में क्या करना है, उसे डायरेक्शन पता होता है, वो नंबर सेवन को वो डायरेक्शन दे सकता है। जहाँ नंबर सेवन थोड़े से कंफ्यूज रहते हैं अपने फ्यूचर के बारे में, वहाँ नंबर वन उन्हें एक गाइडेंस दे सकता है। तो ये एक अच्छी compatibility हो जाती है। नंबर वन की वजह से आपको मटेरियल गेन्स हो सकते हैं, तो वहाँ भी एक अच्छी compatibility हो जाती है। नंबर टू का नंबर सेवन के साथ दोनों बहुत ही आइडेंटिकल होते हैं, आ, कहीं ना कहीं दोनों को मून रूल करता है, तो इसीलिए दोनों का जो नेचर है, एक दूसरे को समझने का जो तरीका है वो बहुत ही सिमिलर होता है, बहुत ही आइडेंटिकल होता है, तो वहाँ अंडरस्टैंडिंग की कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। थोड़ा आपको मटेरियल गेन के लिए थोड़ा स्ट्रगल हो सकता है, लेकिन यदि दो लोगों की आपस में बहुत अच्छी बनती है तो लाइफ थोड़ी ईजी हो जाती है। नंबर सेवन का नंबर थ्री के साथ, नंबर थ्री एक सोशल नंबर है और नंबर सेवन थोड़ा अपने साथ रहना चाहता है, बहुत ही इंटेलिजेंट नंबर है, तो वहाँ पे आप की कॉन्वर्सेशन बहुत अच्छी होती है नंबर थ्री और नंबर सेवन के साथ, क्योंकि दोनों एक इंटेलेक्चुअल नंबर है, तो आपस में बातें बहुत अच्छी हो सकती है, फ्रेंडशिप अच्छी हो सकती है, लेकिन रिलेशनशिप में नेचर दोनों का थोड़ा अलग हो जाता है, एक थोड़ा सोशल है, एक थोड़ा अपने आप में रहना चाहता है, तो इसीलिए नंबर थ्री और नंबर सेवन की compatibility उतनी अच्छी नहीं होती है रिलेशनशिप पॉइंट ऑफ व्यू से। नंबर फोर का नंबर सेवन के साथ अगेन ये फैमिली नंबर है तो अच्छी compatibility होती है। नंबर सेवन आपको जहाँ स्पिरिचुअलिटी देता है, जहाँ आपको इंसाइट्स देता है, आपको थोड़ा एक इंट्यूशन जो पहले आता है नंबर सेवन को, आपको वहाँ वो हेल्प कर सकता है। वहीं नंबर फोर की अच्छी प्लानिंग होती है, अच्छी अच्छा ऑर्गेनाइजेशन होता है, तो वहाँ पे अच्छी compatibility बन सकती है। नंबर फाइव का नंबर सेवन के साथ, नंबर फाइव के लोग बहुत ही फ्रीडम लविंग होते हैं, उन्हें कमिटमेंट देना पसंद नहीं आता, उन्हें जल्दी किसी भी रिश्ते में बंध के रहना अच्छा नहीं लगता, तो वहाँ पे थोड़े इश्यूज हो सकते हैं, क्योंकि नंबर सेवन बहुत ही ग्राउंडेड रहता है, बहुत ही एक ठहराव रहता है नंबर सेवन की ज़िंदगी में, तो वहाँ पे थोड़ी प्रॉब्लम हो सकती है। नंबर सेवन का नंबर सिक्स के साथ वहाँ पे भी थोड़ी प्रॉब्लम हो सकती है यदि दोनों के नेचर को देखा जाए। नंबर सिक्स एक ऐसा नंबर है जो बहुत ही फ्लैम्बॉइंट नंबर है और नंबर सेवन उसके पास बहुत टैलेंट्स होते हैं, उसके अंदर बहुत सारी खूबियाँ होती हैं, लेकिन वो अपने आप को इस तरीके से नहीं दिखाता, इस तरीके से अपने आप को पेश नहीं करता, उतना फ्लैम्बॉइंट नहीं होता, बहुत ही सटल नेचर का होता है नंबर सेवन। तो वहाँ पे थोड़े से डिफरेंसेस आ जाते हैं दोनों के नेचर के बीच में। ऐसा नहीं है कि बस इसी एक वजह से compatibility नहीं हो सकती, मैं आपको बस एक एग्जाम्पल दे रही हूँ। ऐसे बहुत सारे पर्सनालिटी ट्रेट्स हैं जिनकी वजह से ये निकाला जाता है कि किस नंबर का किस नंबर के साथ compatibility अच्छी होती है। इसके अलावा भी बहुत सारे फैक्टर्स होते हैं, जैसा कि मैंने आपको बार बार बताया है कि एलिमेंट्स मैटर करता है, आपके डेस्टिनी नंबर मैटर करता है, तो बहुत सारी चीज़ें होती हैं। और यदि आप ऐसे नंबर्स के साथ जुड़े हुए हैं जहां आपकी compatibility फर्स्ट हैंड में लग रहा है कि नहीं अच्छी है, वहां यदि आपका नाम न्यूमरोलॉजिकली बहुत ही अच्छे ऑस्पिशियस नंबर पे आ रहा है तो वो आपको बेनिफिट दे सकता है। तो इस तरह की बहुत सारी चीज़ें हैं जो compatibility देखने के लिए चेक की जाती हैं। नंबर सेवन का नंबर सेवन के साथ, क्योंकि एक जैसे ही हैं दोनों, compatibility अच्छी होगी। थोड़े इश्यूज हो सकते हैं फाइनेंशियल मैटर्स में, लेकिन जैसा कि मैंने आपको पहले भी कहा, जहां दो लोग आपस में एक दूसरे को समझते हैं, अच्छी बॉन्डिंग होती है, अच्छी अंडरस्टैंडिंग होती है, तो सारी प्रॉब्लम्स वो लोग आराम से फेस कर सकते हैं, सारे प्रॉब्लम्स को ओवरकम कर सकते हैं और लाइफ में बहुत एक अच्छी हैप्पी लाइफ भी जी सकते हैं। नंबर सेवन का नंबर एट के साथ वहाँ पे भी थोड़ी प्रॉब्लम हो सकती है, क्योंकि नंबर एट थोड़ा पावर हंग्री होता है, एम्बिशियस होता है और वहाँ वो ये सोचता है कि उसे पावर मिले, वो थोड़ा मटेरियलिस्टिक नंबर है, वो मटेरियल चीज़ों की तरफ उसका ज़्यादा ध्यान जाता है। और वही नंबर 7 स्पिरिचुअल नंबर है, वो बहुत ज़्यादा मटेरियल चीज़ों से जुड़ा हुआ नहीं है, नॉन मटेरियलिस्टिक नंबर है, तो वहाँ पे थोड़ी आइडियोलॉजी में डिफरेंसेस होने की वजह से प्रॉब्लम हो सकती है। नंबर 7 का नंबर 9 के साथ, इसे बताने से पहले मैं यहाँ आपको एक बार और रिमाइंड कर देती हूँ कि यदि आप numerology के लिए मुझसे कंसल्ट करना चाहते हैं तो मेरे वेबसाइट numberworks.com के थ्रू आप मुझसे कंसल्ट कर सकते हैं या फिर मेरे व्हाट्सएप नंबर के थ्रू भी आप मुझसे कंसल्ट कर सकते हैं। यदि अभी तक आपने मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन दबाना मत भूलिए ताकि आपको सारे नोटिफिकेशंस तुरंत ही मिल जाएं। अब नंबर 7 का नंबर 9 के साथ उतनी अच्छी compatibility नहीं हो सकती है क्योंकि फैमिली नंबर नहीं है। दूसरी बात की जो नंबर 9 होते हैं वो थोड़े अग्रेसिव होते हैं, उन्हें प्लैनेट मार्स रूल करता है, थोड़े से वो हॉट हेडेड होते हैं। वहीं नंबर 7 भी यदि उनके अकॉर्डिंग चीज़ें नहीं जा रही हों, उनके हिसाब से चीज़ें नहीं हों, उनके पसंद की चीज़ें नहीं हों, तो वो थोड़े स्टबर्न हो जाते हैं, उन्हें भी गुस्सा आ जाता है, तो वहाँ पे थोड़ी सी प्रॉब्लम हो सकती है दोनों के बिहेवियर को लेकर के। इसलिए नंबर 7 और नंबर 9 की अच्छी compatibility उतनी नहीं होती, लेकिन यदि एलिमेंट्स मैच कर रहे हों, लेकिन यदि नाम आपका न्यूमरोलॉजिकली बहुत अच्छे नंबर पे आ रहा हो तो भी ये रिलेशनशिप बनाया जा सकता है। तो आई होप कि आपको ये वीडियो यूज़फुल लगा होगा, अच्छा लगा होगा, तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। मैं नेक्स्ट वीडियो में फिर आपसे मिलूंगी, numerology की ऐसी बहुत सारी बातें करती रहूंगी, तो मेरा नेक्स्ट वीडियो देखना मत भूलिए। Till then take very good care of yourself and stay safe.